ओके बेटा, management as profession हम बात करेंगे। इसके अंदर भी मैं आपको प्रूव कर रहा हूँ, जैसे profession है, मैं किसी को बोलूँ ये बंदा बहुत प्रोफेशनल है, या इसका मतलब काम करने का तरीका है उसको, ये profession में है किसी, इसका मतलब ये किसी काम के अंदर है जो कि प्रोफेशनलिज्म के अंदर आ जाता है। जैसे कोई डॉक्टर है, कोई लॉयर है, दे आर ऑल प्रोफेशनल्स, ठीक है। तो आपने profession को अब management से रिलेट कर देना है। सबसे पहला पॉइंट इसके अंदर मैं लिखूंगी systematized body of knowledge. Once again I am repeating बेटा, पॉइंट्स सेम रहेंगे management में भी और profession में भी। आपने बस प्रूव करना है, वो जो पॉइंट एक लिख रही हूँ मैं, ये पॉइंट्स मैंने चाहे profession के लिए लिखे हैं, पिछली वाली में मैंने आर्ट के पॉइंट्स लिखे थे, देन मैंने साइंस के पॉइंट्स लिखे हैं, बट मैंने प्रूव कर दिया कि वो वाले पॉइंट्स management में लगते हैं या नहीं। अगर लगते थे, आर्ट के सारे लगते थे, तो मैंने बोल दिया कंप्लीट आर्ट है। साइंस के नहीं लगते थे, मैंने बोला it is not complete science, it is inexact science. Reason देना है उसके पीछे, रीज़न दे दिया मैंने कि उसमें ह्यूमन बिहेवियर इंक्लूड है, साइंस के अंदर कोई ह्यूमन बिहेवियर नहीं है। वैसे ही अब profession की बात करते हैं, अब हम ये प्रूव करते हैं कि profession है या नहीं है। अब देखो, सबसे पहले मैंने पॉइंट किया systematized body of knowledge. Systematized body of knowledge है या नहीं। Profession तो देखो बेटा सिस्टमेटाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है, किसी भी profession में जाओ सिस्टमेटिक ऑर्डर में चलते हैं। किसी बच्चे ने मेडि डॉक्टर बनना, उसने पहले प्लस वन प्लस टू में मेडिकल रखना है, देन उसने नीट का पेपर क्लियर करना है, देन उसने किसी एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू कहीं कॉलेज में एडमिशन लेनी है, then further and further so on procedure. उसने एम बी बी एस कर ली, एम डी करनी है, एम एस सी, कुछ भी एम एस करनी है, सर्जन बनना है, क्या करना है, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है हर profession में। वैसे ही management के अंदर भी yes there is a systematic body of knowledge. आज अगर आप सोच लो अपने मन में कि मैंने भी भाई management के अंदर जाना है, तो इसके लिए भी एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। जैसे आप इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स लोगे, आप सोचोगे पहले से कॉमर्स में जाना है, कॉमर्स के बाद मुझे बी कॉम करनी है, बी कॉम के बाद एम बी ए करनी है, तो yes there is a systematic body of knowledge. Then हमारे पास है restricted entry into profession, very very important बेटा। देखो profession में जब भी जाना है ना तो रिस्ट्रिक्शंस है एंट्री में। कैसे, जैसे कोई डॉक्टर बनना चाहता है उसको एग्ज़ाम देना पड़ता है नीट का, वैसे ही अगर कोई लॉयर बनना चाहता है उसको स्पेशल एग्ज़ाम्स देने पड़ते हैं एंट्रेंस के लिए, काफ़ी तरह के अवेलेबल है। वैसे ही बेटा अगर मैं आपसे बात करूँ management की, तो येस management में भी आपको एंट्रेंस के लिए अब रिस्ट्रिक्शंस आ गई हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अब जैसे एग्ज़ाम्स हमारे पास हो गए हैं, एमबीए के लिए कैट का एग्ज़ाम दे दो, सीए के लिए भी सीए फाउंडेशन का एग्ज़ाम स्टार्टिंग में आपको देना पड़ता है प्लस टू के बाद या कुछ। तो यहाँ पर हमारे पास रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, ये दोनों में ये भी पॉइंट वैलिड था profession और management दोनों में, और रिस्ट्रिक्टेड एंट्री वाला भी management और profession दोनों में वैलिड था। देन हमारे पास पॉइंट था प्रोफेशनल एसोसिएशन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा। प्रोफेशनल एसोसिएशन मतलब किस संस्था के साथ एसोसिएशन होती है, किसी के साथ कोलैबोरेट कर जाना। अब जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास ये जो लॉयर्स होते हैं ना, जितने भी लॉ से रिलेटेड हमारे पास कुछ चीज़ें हैं, ये सारी बा, बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अंडर आती हैं। बार काउंसिल ऑफ इंडिया कहीं आपने देखा होगा ऑफिस के ऑफिस के बाहर लिखा होता है, वहाँ पर क्या होता है जितने भी लॉ से रिलेटेड लॉयर्स की कुछ डिग्रीज, प्रोफेशनलिज्म वगैरह, वो सारा उनके साथ एसोसिएटेड है। वैसे ही management के अंदर भी आजकल आ गया है, हमारे पास ए I M A आ गया है, ऑल इंडिया management एसोसिएशन, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये अब अब रिसेंट डेवलपमेंट है ये इस केस के अंदर, management के अंदर, ये कहीं ना कहीं management को गवर्न करने के लिए एक एसोसिएशन कंडक्ट की गई है, ठीक है। इसके नोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, वो नोट्स मैं सेंड कर दूंगी, उसमें मेंशनड है डिटेल। उसके बाद हमारे पास आ जाती है code of conduct. Code of conduct होता है बेटा, कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब, कंडक्ट मतलब काम कराने का तरीका, और काम कराने के तरीके। अब जैसे देखो जितने भी प्रोफेशनल्स होते हैं उनके काम कराने के तरीके होते हैं, करने के तरीके होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक डॉक्टर है, वो जब वाइट कोट पहनता है तो भी हम उसको डॉक्टर कहलाएंगे। एक लॉयर है, ब्लैक कोट पहनता है, उसको मैं कहूँगी वो लॉयर है। अगर कोई ग्रीन कोट में डॉक्टर दिखता है, उसको मैं बोलूँगी वो सर्जरी करने जा रहा है, ऑपरेशन थिएटर से आ रहा है। तो ये कोड ऑफ कंडक्ट बनाए गए हैं उनके, ठीक है। बट management के अंदर आज तक कोई ऐसा कोड ऑफ कंडक्ट नहीं बना है, अभी तक तो बिल्कुल भी नहीं बना कि कोई पर्सन है वो ऐसा पहनेगा या वो ऐसा बिहेव करेगा तो मैं उसको बोलूँगी कि वो एक प्रोफेशनल है, मैनेजर है या कुछ है। नो। तो कोड ऑफ कंडक्ट ये वाला जो पॉइंट है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस पॉइंट पे आके मैं कह सकती हूँ कि नहीं, management profession नहीं है, क्योंकि ये वाला पॉइंट management के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करता। ऊपर वाले तीनों पॉइंट एग्जिस्ट करते हैं। Then last है हमारा सर्विस मोटिव। देखो बेटा सर्विस मोटिव के अंदर क्या आएगा, सर्विस मोटिव के अंदर आ जाता है, जैसे हर प्रोफेशनल पर्सन को बोलते हैं कि तुम्हारा पहला धर्म जो है वो है सर्विस करना सोसाइटी की, उनको सिखाया जाता है। जबकि हमें बिजनेस के अंदर पहले सिखाया जाता था कि प्रॉफिट कमाओगे तो बिजनेस सस्टेन करेगा, profit motive was the first motive. Although अब हमारा जो बिजनेस है वो भी सोशल सर्विस की तरफ चला गया है, सोसाइटी या सोशल, हमने पिछली बार भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस किया था, तो सर्विस मोटिव कहीं ना कहीं अब आना शुरू हो गया है, ठीक है, management के। तो हम ये वाला पॉइंट भी अब ले सकते हैं कि यह सर्विस मोटिव दोनों के अंदर ही कहीं ना कहीं प्रेजेंट हो गया है, क्योंकि हमारा बिजनेस अब प्रॉफिट के हटकर थोड़ा सोसाइटी का बेनिफिट भी करना चाहता है, ठीक है। तो मैंने आपको बोला ये वाला जो पॉइंट है कोड ऑफ कंडक्ट, ये आपने मेजर याद रखना है। इस पॉइंट की वजह से मैं कहूँगी कि management कंप्लीट profession नहीं है, ऑल दो ये profession बन सकता है अगर कोड ऑफ कंडक्ट भी कोई बना दिया जाए जल्दी। तो यहाँ पर मैं आपको एक कंक्लूड करने लगी हूँ बेटा, आर्ट, साइंस और profession. मैंने आपको बोला तीनों में से सिर्फ एक ही जगह management कंप्लीट है, किसमें? आर्ट में। Management is a art, complete art है, क्योंकि इसके अंदर स्किल्स चाहिए, पर्सनल क्वालिटीज़ होती हैं, ये management में भी होती हैं और आर्ट में भी होती हैं। वैसे ही management को हम कभी-कभी, ऑफन का मतलब होता है कभी-कभी साइंस कहते हैं, क्यों? क्योंकि ये इनएग्जैक्ट साइंस है।
इनएग्जैक्ट साइंस क्यों है? क्योंकि इसके अंदर ह्यूमन एलिमेंट है, ह्यूमन एलिमेंट है, इसलिए ये सोशल साइंस ज़्यादा आ जाती है। Management is not full fledged profession, पूरी तरह से तो profession है नहीं है। अभी इन्होंने यहाँ पे कुछ और पॉइंट्स भी दिए हुए हैं, जैसे यूनिवर्सली रिकॉग्नाइज डिग्री नहीं है अभी कोई। यूनिवर्सली मतलब जैसे मान लो कोई पर्सन है, अगर वो इधर डॉक्टर है बीडीएस का, तो उसको फॉरेन में भी कहीं ना कहीं उसकी वैलिडिटी है बीडीएस की, है ना, क्योंकि वहाँ पे डॉक्टर है, दांतों का डॉक्टर है। यहाँ पर मैनेजर्स के लिए कुछ ऐसा नहीं आया, यूनिवर्सल डिग्री भी नहीं है, इन्होंने उस पॉइंट को भी यहाँ पे क्रिटिसाइज़ किया। फिर no all India body to regulate the practice of management, ये वाला पॉइंट आप रहने देना क्योंकि अब कहीं ना कहीं ऑल इंडिया management एसोसिएशन आ गई है, इसको कट कर देना, सेकंड वाले को क्रॉस कर देना। और थर्ड वाला है there is no widely accepted code of conduct for managers, ये मेजर पॉइंट है थर्ड वाला। ये आप अगर ये वाला पॉइंट भी आप याद रखते हो कि एक कोड ऑफ कंडक्ट अभी तक नहीं बना है कोई मैनेजर्स के लिए जो उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है, उस वजह से भी हम कह सकते हैं कि management कंप्लीट profession नहीं है। तो management is proceeding towards professionalism, हो रहा है, प्रोसीड कर रहा है उस तरह, बट अभी कंप्लीट नहीं है। तो याद रखना बेटा, management is art, it is not science, it is, it is more of social science because human element है, और profession इसलिए नहीं है क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट इसके अंदर कोई सीरियस नहीं है। ठीक है, वेट फॉर द नोट्स, आपको नोट्स में भेज देती हूँ। Hope you like the video, listen to all the parts, three parts very carefully.